Hi friends and welcome back to another video और दोस्तों आज हम बात करेंगे एक new launcher update के बारे में जैसे कि आप लोग जानते हैं मैंने आपको काफी सारे launcher updates के बारे में बताया है अल्रेडी लेकिन दोस्तों इस launcher के अंदर आपको जितने भी problems थी जितने भी bugs से वो सभी तो fix होने ही वाले हैं और आपको काफी सारे features भी नए मिलने वाले हैं जैसे कि आप देखें पहले आपको app drawer के अंदर ये problem देखने को जरूर मिलते होगी काफी सारे लोग मुझे comment करके पूस्ते थे ये problem तो fix होगी और भी आपको बहुत सारे features भी मिलने वाले हैं तो बात करेंगे इसी अपडेट के बारे में तो चलिए आज किस वीडियो को शुरू करते हैं तो दोस्तो अगर आपको ये अपडेट पसंद आता है या फिर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक तो करना बिल्कुर भी मत बुलेगा और जैसे कि आप देख सकते हैं ये मेरे पास MI Redmi Note 5 आप इस लाउंचर के अपडेट को अपने किसी भी MI के फोन के अंदर अपडेट करके यूज कर सकते हैं आपको सारे फीजर्स मिल जाएंगे जैसे कि आप देखें सबसे पहले मैं एक बार आपको पुराना वाला लाउंचर यानि कि ये बिल्कुर नॉर्मल है जो कि आपके फोन के साथ आता है इस लाउंचर का अपडेट का मेरा सबसे मेन कारण ये है कि इसके अंदर आपको जितने वी बख्स से वो सभी फिक्स देखने को मिलने वाले है अगर आप देखते हैं दोसो यहां पर ये उपर वाला लाउंचर है ये ओल्ड वाला लॉंचर है मैं आपको एक बार जरूर दिखाना चाहूँगो जो मैंने लास्ट टाया था अगर आप देखें लास्ट टायम मैं आपको यह लाँचर अबदेट के बारें बताया था उससे पहले भी जितने launcher updates थे उन सभी में आपको कोई न कोई प्रॉब्लम तो जरूर मिलती थी अगर आप देखते दोस्तों पहले क्या होता था कि app drawer के अंदर आपको ये प्रॉब्लम देखने को मिलती थी ये कि नहीं मानें कि मेरे पास बहुत सारे लोगे इसके लिए comment आते थी कि इस problem को कैसे fix करें तो मैंने उनको बताया थे कि background में जाके 100% transparent कर दीजिए ये problem fix हो जाती है बट था था दोस्तों ये बगी और भी आपको काफी सारे problem देखने को मिलती थी पहले वाले launchers में उतनी यादा optimization भी आपको नहीं मिलती थी यह मैंने अभी आपके सामने अनिस्टॉल कर रहा है यह old वाला है आपको यह नीचे वाला launcher इस्टॉल करना है ज्योंकि 20 जून का latest update है यहाँ 20 जून का latest update है आपको इस अपने phone के अंदर download करना है करने के बाद इसको इस तरह से update कर लेना है जब आप update कर लेंगे तो अब हम अपने phone के अंदर एक latest और बढ़िया launcher को यूज कर रहे हैं यानि कि जिसके अंदर आपको सारे features बिल्कुर perfectly work करते हैं अगर आप देखते हैं settings के अंदर जाकर और यहाँ पर home screen के अंदर तो इसक apps preview का option मिल जाता जिसमें आप यूज कर सकते हैं आपको यहाँ पर और भी option मिलते हैं home screen के अंदर आपको with app door और classic का option देखने को मिलता है पहले दूसरो इनको इधर से classic से app door में करने में lack आपको देखने को मिलता था लेकिन आप वो भी देखने को नहीं मिलता उसको भी fix कर इसके अलावा आपको icon size देखने को मिल जाते है icon size आप यहाँ पर change कर सकते है home screen layout आपको मिल जाता है app wallet अगर आपको नहीं चाहिए तो वो आप यहाँ से on off कर सकते हैं इसके अलावा आपको और कुछ देखने को नहीं मिलता है तो चलते हैं आप home screen के तरह जहाँ पर मैं app door को enable कर लिया है अगर मैं आप swipe up करता हूं तो अब आप देखें यह है perfect launcher यानि कि जिसमें कोई भी problem नहीं है और वो जो problem थी वो अभी fix हो चुकी है यहाँ पर यह बिल्कुर अच्छे से work करता है app door आप यहाँ पर देख पा रहे हैं आपको सारी customization मिल जाती है folders मिल जाते ह इसके अंदर touch response भी काफी अच्छा है जो 3D touch है वो भी बिल्कुर perfectly work करता है और जो smoothness है वो भी आप यहाँ पर पूरी तरह से देख सकते हैं आप दोसर इस launcher के update को अपने किसी भी phone के अंदर install कर सकते हैं update कर सकते हैं आपको जितने भी features है वो उस phone के अंदर देखने को मिल जाएंगे तो update करने के बाद जो performance है जो features है वो काफी सारे बड़ एक मिनट यार यह virus एक मिनट इसको install कर दूं बस तो जैसे कि आप देखें अनिस्ट्रॉल करने पर आपको animation भी काफी अच्छी मिलती है वो भी sound के साथ M112 के animation आपको देखने को मिल जाती है यहाँ पर और उनको optimize कर दिया है जो app door है उसको fix कर दिया गया है जो features है वो भी काफी अच्छी से work करते है तो इस launcher को आप अपने phone में जरूर update कीजेगा तो make sure आपको वीडियो पसंद आई होगी तो like share करना मत बूलेगा मिलता हूं फिर आपसे next video में तब तक के लिए thanks for watching